दोस्तों स्वागत आपका हमारों लेंटुशन पॉइंट में और आज हम पढ़ रहे हैं टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन जैसा कि इसके नाम में है टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन जैट मेंस कि जो लाइट होती है वो इंटर्नली रिफ critical angle this phenomena is known as TIR where I is incident angle and I see is critical angle and IR is the angle between the reflected ray and the normal which is 90 degree in total internal reflection when angle of incident is equals to the critical angle internal total internal reflection को easily समझना है तो देखिए इस चार डियाग्राम बनाए हुए है जिनमें एंगल आई वन आई टू आई थ्री और आई फोर आई एंगल जिकें इंकल्स इंक्रीज होए जाए जैसे देख सकते हैं इस डियाग्राम में लाइट इस देंसर टू रेर जाती है तो नॉर्मल से आवे बैंड हो जाती है इसमें जब हम एंगल इंक्रीज करते है तो यह बहुत ज़्यादा बैंड हो जाती है बस थोड़ा सा रह जाता है बट जब एंगल थ्री एक क्रिटिकल एंगल की इके वह जाता है उस टाइम पर जब यह लाइट ठीक प्रिपैंड टू टुदर नॉर्मल जाती है इस से हम बोलते है क्रिटिकल एंगल्ड यहां इसे हम बोलते हैं तो इंट्रिक्टिड बिपलेंड होजाती है तो वह देखते हैं नेसेसरी कंडिशन्स फोटो टियार फ़स्ट अलाइट शुल ट्रैवल फ्रॉम देंसर मीडियम तो रेयर मीडियम जैसे कि आप देख चुगे है और सेकिंड दा एंगल ओफ इंसिदेंट शुल बीडिटर दें दा एंगल ओफ क्रिटिकल एट मेंस कि जो इंसिद पल्स ऑफ टीयार को ट्रॉन टेन रिफलेक्शन जिसमें फर्स्ट अता मिराज इंडिजर इसा कि आप जानते हैं इंडजर एडियाज दूटो इडिट इड गोष और जूब दूट टीयार इस नों जान आज मेराज इंडजर इंडिजर अन इस परकिलिंग आप देमन लाइक स्पार्क्लिंग आप दामन और थर्ड वन इस ऑप्टिकल फाइवर विच यूज तो सी अब्जेक्ट थैंक यू अगर आपका मारा प्यूटीव पसंद आया हो तो प्लीज लाइक किजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए और शेर भी किजिए